हाय गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का हमारा जो क्वेश्चन है ये elimination के चैप्टर से है, chapter8. इस क्वेश्चन में हमें क्या करना है, eliminate करना है टी को from the following with the help of formula है। मतलब फार्मूलाज को यूज़ करते हुए हम टी को eliminate करेंगे, आज वो हम सीखेंगे। क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी है। सो स्टार्ट करते हैं। इस क्वेश्चन में सबसे पहले हमें क्या करना है, टी को eliminate करना है। टी को eliminate करने के लिए मैंने सबसे पहले इस वाली जो इक्वेशन है इसको मैंने इक्वेशन नंबर वन का नाम दे दिया। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिखा सॉल्यूशन। सॉल्यूशन लिखने के बाद x divide by p is equal to one plus का t square divide by two t, ठीक है, इसको मैंने इक्वेशन नंबर वन का नाम दे दिया। सेकंड इक्वेशन मेरे पास ये थी, इसको मैंने इक्वेशन नंबर टू का नाम दे दिया, y divide by q is equal to one minus का t square divide by two t, इसको मैंने इक्वेशन नंबर टू का नाम दे दिया, ठीक है। अब मैं कर दूंगा इक्वेशन नंबर वन पे भी स्क्वायरिंग कर दूंगा और इक्वेशन नंबर टू पर भी क्या कर दूंगा, स्क्वायरिंग कर सकता हूँ। सो मैंने यहाँ पे लिखा squaring on both side, squaring on both sides in equation number one. Equation one पे मैं क्या कर रहा हूँ, स्क्वायरिंग कर रहा हूँ। स्क्वायरिंग करूँगा तो क्या हो जाएगा यहाँ पे, x divide by p, equation one ये है, is equal to one plus का t square divide by two t का हो जाएगा यहाँ पे स्क्वायर, दोनों वैल्यू पे क्या आ जाएगा, स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। अब मैं इस पर और सिंप्लीफाई करूँगा तो क्या आएगा यहाँ पे हो जाएगा x square divide by p square is equal to, यहाँ पे लग जाएगा फॉर्मूला, फॉर्मूला कौन सा, a square plus b square का, ऐसा ही है ना। सो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सबसे पहले नीचे लिख देते हैं टू का स्क्वायर क्या होता है फोर और टी स्क्वायर, और ऊपर लगेगा फॉर्मूला। फॉर्मूला लगाते हैं, कौन सा फॉर्मूला, ए की वैल्यू है वन और बी की वैल्यू क्या है, टी स्क्वायर है। सो ए प्लस बी का फॉर्मूला है ए स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर प्लस का टू, ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू क्या है टी स्क्वायर, प्लस का बी स्क्वायर मतलब क्या होगा, टी स्क्वायर का भी हो जाएगा यहाँ पे स्क्वायर, ठीक है। ये लग गया ए प्लस बी का मैंने फॉर्मूला लगाया। जब मैंने फॉर्म और इसको सिंप्लीफाई करूँगा तो क्या वैल्यू आएगी, x square divide by p square is equal to one का स्क्वायर वन होता है, प्लस का यहाँ पे हो जाएगा टू टी स्क्वायर प्लस का टी की पावर टू टू क्या हो जाएगा फोर, पावर से पावर मल्टीप्लाई होती है, divide by four t square. इसको मैंने इक्वेशन नंबर थ्री का नाम दे दिया, ठीक है। अब क्या करूँगा मैं, इक्वेशन नंबर टू पे भी क्या कर दूंगा, स्क्वायरिंग कर दूंगा। मैंने वही किया, squaring on both side, Squaring on both sides in equation number two. Equation two पे मैंने स्क्वायरिंग करी। इक्वेशन टू हमारे पास कौन सी थी, y डिवाइड बाय क्यू का हो गया स्क्वायर और वन माइनस का टी का square divide by two T का भी हो जाएगा यहाँ पे स्क्वायर। वही चीज़ यहाँ पे हो जाएगा वाई का स्क्वायर डिवाइड बाय क्यू का स्क्वायर इज इक्वल टू यहाँ पे लग जाएगा फॉर्मूला ए माइनस बी का फॉर्मूला, ठीक है। ए माइनस नीचे हम लिख देते हैं इसका टू का स्क्वायर क्या होता है, फोर टी स्क्वायर, ठीक है। यहाँ लगाए थे फॉर्मूला ए का स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर माइनस का टू, ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू टी स्क्वायर प्लस का बी प्लस का बी स्क्वायर मतलब टी के स्क्वायर का भी यहाँ पे हो जाएगा स्क्वायर, ठीक है ना। ए माइनस बी का फॉर्मूला मैंने अप्लाई कर दिया, और सिंप्लीफाई करते हैं, Y square divide by Q square is equal to one का स्क्वायर वन माइनस का टू टी स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे, प्लस का टी की power four divide by four T square, ठीक है। इसको मैंने इक्वेशन नंबर फोर का नाम दे दिया। अब अगर आप नोट करें, अगर मैं इक्वेशन नंबर फोर को इक्वेशन नंबर थ्री से सब्ट्रैक्ट करवाता हूँ, अगर मैं इक्वेशन नंबर फोर को इक्वेशन नंबर थ्री से सब्ट्रैक्ट कराता हूँ तो ये वाली वैल्यू जो है इससे आपस में क्या हो जाएगी, कैंसिल हो जाएगी, जिसकी वजह से टी हमारे पास ख़त्म हो जाएगा। हमें टी को eliminate करना है, तो मैंने वही चीज़ यहाँ पे कही सब्ट्रैक्ट करवा दिया इक्वेशन नंबर थ्री को बाय इक्वेशन नंबर फोर से। तो मैंने यहाँ पे लिखा subtract, subtract equation number, equation number four को by from equation three. Equation three से क्या कर देंगे हम, इसको सब्ट्रैक्ट कर देंगे। सो क्या किया इसके बाद मैंने सब्ट्रैक्ट कराया। इक्वेशन नंबर थ्री कौन सी थी, हमारे इक्वेशन नंबर थ्री है, ठीक है। इस वैल्यू को हम पहले लिखेंगे X square, X square divide by P square, यही थी। उसके बाद माइनस करवाएंगे, सब्ट्रैक्ट करवाना है हमें इसको, लेफ्ट साइड को लेफ्ट साइड के साथ वाई स्क्वायर इक्वेशन फोर और Q square is equal to, इस तरह इसकी लेफ्ट साइड कौन सी है, वन प्लस का टू टी स्क्वायर प्लस का T four divide by four T square. Equation number three पहले लिखेंगे, उसके बाद माइनस का साइन, उसके बाद इक्वेशन नंबर फोर लिखेंगे। इक्वेशन फोर क्या है हमारे पास, इक्वेशन फोर है हमारे पास ये वन माइनस का टू टी स्क्वायर प्लस का T four divide by four T square, ठीक है। अब हम क्या करेंगे इसके अंदर, अगर आप देखें यहाँ मैं लिख देता हूँ x square divide by p square minus का y square divide by q square is equal to, अब मुझे सब्ट्रैक्ट करवाना है, बेसिस सेम है, बेसिस जब भी सेम होंगे तो क्या करेंगे हम, डिनोमिनेटर जब भी हमारे पास सेम होते हैं सो हम डिनोमिनेटर को सिर्फ और सिर्फ एक दफ़ा लिख देंगे फोर टी स्क्वायर, और ये दोनों वैल्यूज़ को आपस में मिला के लिख देंगे तो क्या होगा, वन प्लस का टू टी स्क्वायर प्लस का टी फोर। अच्छा ये माइनस जो है ना इन तीनों वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई होगा, तो वन माइनस प्लस माइनस का वन माइनस माइनस प्लस का two t square minus plus minus का हो जाएगा टी की पावर फोर। ठीक है, अब देखें प्लस का टी फोर से माइनस टी फोर कैंसिल, ठीक है, माइनस के वन से प्लस का वन कैंसिल। अब बचा अगर मैं इन दोनों को ऐड करवाऊंगा तो क्या आएगा फोर टी स्क्वायर, ऐसा ही है ना। सो मैं यहाँ पे साइड पे कर लेता हूँ, ठीक है, मैं साइड पे कर रहा हूँ इसको। हमारे पास क्या वैल्यू बची थी, x square divide by p square minus का y square divide by q square, ऐसी इतना वैल्यू इज इक्वल टू, अब मैंने आपको क्या बताया इसको ऐड करना है, ये दोनों वैल्यू बची है, टू और टू क्या हो जाएगा फोर, तो फोर टी स्क्वायर बच जाएगा यहाँ पे, फोर टी स्क्वायर, और नीचे भी क्या है हमारे पास डिनोमिनेटर में भी फोर टी स्क्वायर है, ऐसा ही है ना। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ four t square, four t square से फोर टी स्क्वायर क्या हो गया यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा। सो यहाँ वैल्यू क्या आ गई, x square divide by p square minus का y square divide by q square is equal to one. So इसमें से क्या हो गया हमारे पास, टी हमारे पास क्या हो गया eliminate हो गया, और यही हमारे पास क्या है रिलेशन है, और यही हमारे पास आंसर है। Thank you.